बिना स्वतंत्र मीडिया के स्वास्थ्य लोकतंत्र को सुनिश्चित कर पाना संभव नहीं है। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि लोकतांत्रिक देशों में प्रेस के लिए बिना अड़चन और रोक के काम कर पाना लगातार मुश्किल होता जा रहा है। यह बहुत शर्मनाक बात है कि हमारे जैसे लोकतांत्रिक देश में प्रेस की आज़ादी की स्थिति को कोई खतरा मंडराए। इस स्थिति के लिए किसी एक व्यक्ति या एक संस्था का जिम्मेवार मानना बहुत गलत होगा, लेकिन इसके साथ ही यह भी सत्य है कि यह हमारे लिए आत्मचिंतन का समय है। यह आत्मचिंतन सरकार को करनी है, नेताओं को करनी है, पत्रकार बंधुओं को भी करनी है और साथ ही रिपोर्टरों को भी करनी है और खास तौर पर पत्रकारिता संस्थानों के मालिकों को करनी है कि हम किस तरह की पत्रकारिता करना चाहते हैं। उक्त बातें राष्ट्रीय मीडिया महासंघ के जिला अध्यक्ष धर्मेंद्र राघव ने मासिक बैठक की अध्यक्षता करते हुए वेलकम पैलेस जमालपुर संगठन के कार्यालय पर बैठक के दौरान व्यक्त किए। साथ ही राष्ट्रीय मीडिया महासंघ के अनुशासन समिति के चेयरमैन मुशीर अहमद खान ने कहा कि पत्रकारों की हत्या या जेल जाने से पहले ही मीडिया की स्वतंत्रता पर खतरे शुरू हो जाते हैं। कुछ धमकियाँ इतनी आम हो गई हैं कि पत्रकार उन्हें अपने काम का एक सामान्य हिस्सा मान लेते हैं। फिर भी ये धमकियाँ सामान्य नहीं हैं, ये गलत है और अक्सर अवैध भी है। वहीं वरिष्ठ पत्रकार काजी नसीमुद्दीन ने कहा कि पत्रकारों के खिलाफ विरोध जैसे मतभेदों के आधार पर उत्पीड़न से लेकर धमकी और शारीरिक कानूनी धमकियाँ तक होती हैं। ये सभी धमकियाँ बड़ी और छोटी हर दिन होती हैं। ये पत्रकारों का अपना काम करने से रोकती हैं। वे दूसरों के ऐसे विषय को कवर करने के लिए हतोत्साहित कर सकते हैं जो इसी तरह की धमकियाँ का कारण बन सकते हैं। जिला संयोजक अनवर खान और संपादक फरहत अली खान ने संयुक्त रूप से कहा कि अगर हम मीडिया की आज़ादी की रक्षा नहीं करेंगे तो हमारे पास सिर्फ चुप्पी ही बचेगी। पत्रकारों और मीडिया कर्मियों को दी जाने वाली धमकियाँ लोकतंत्र के लिए खतरा है। वहीं डॉक्टर वकील अहमद और गुलाम नबी ने कहा कि इसे बदलने के लिए हमें सभी की मदद की जरूरत है, हमें निगरानी रखने वाले लोगों की जरूरत है। वहीं प्रदेश चेयरमैन मुशीर अहमद खां व जिला अध्यक्ष धर्मेंद्र राघव ने संयुक्त रूप से पत्रकार साथियों को अवगत कराया कि देश के लघु व माध्यम समाचार पत्रों की सबसे प्रभावशाली संस्था Indian Federation of Small and Medium Newspaper का आगामी सम्मेलन जयपुर में 16 नवंबर राष्ट्रीय प्रेस दिवस पर होगा, जिसका मुख्य उद्देश्य देश की मौजूदा हालात और मीडिया के समक्ष चुनौती Indian Fund of Media Bodies, जिसका पूर्व नाम आईसीओएमबी के सदस्य मीडिया निकाय के प्रमुख हैं, जो पत्रकारों की भौतिक और वित्तीय सुरक्षा के लिए आम और महत्वपूर्ण मुद्दों पर एकजुट होने की शपथ पर हस्ताक्षर करेंगे और एक स्वर में मांग करेंगे कि लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को संवैधानिक दर्जा दिया जाए और चौथे स्तंभ की मीडिया पालिका के रूप में जाना जाए। इस बैठक के मुख्य रूप से संपादक मुशीर अहमद खां, संपादक फरहत अली, संपादक वकील अहमद, वरिष्ठ पत्रकार अनवर खान, धर्मेंद्र कुमार राघव, यामिन खां, गुलाम नबी, मोहम्मद राशिद, दिलशाद सैफी, फखरुद्दीन अहमद, मनोज चौहान, सतवीर यादव, काजी नसीमुद्दीन आदि लोग मौजूद थे।